हेलो एंड नमस्ते, तो स्वागत है आपका मेरे एक पुराने, मेरे क्या बोल रहा है, मेरे एक नए ब्लोग में, तो चलो आज का ब्लोग अक्षाम, अरी, शुरू करते हैं, तो अभी नए नया ब्लोगिंग कर रहा हूं, तो गलती हो जाती है, बोलने में, अगर पसंद ब्ल पेंट फटा गंजी भी फटा सब कुछ फटा यह भी फटा दाज भी इसके हां था यहां सो के क्या कर रहा है आज इसकी बारी है खर परतवार उखाडने की तो कल मैंने और माने यहां तक उखाड लिया था अब यहां से उखाडना होगा तो चलो स्टार्ट कर शुरू करता हूं तो वीडियो रिकूर्डिंग अभी बंद करता हूं क्योंकि मेरे पस्ट्राइप और नहीं है नहीं तो मैं दिखा लेता कि केज में कायर करता हूं तो मित्रों अभी बज़ रहे हैं साड़े तीन साम का समय है और मैं फिर से आजुका हूं खेतों में काम करने के लिए मित्रों आज का कारी संपन हुआ अब कुछ इस तरह से इधर खर्पतवार फेक दिया है खेट से उख़ड के यहां फेकना होता है तो यह काम मैंने कर दिया है और हमारा सूरी भी डूप चुका है इधर देख सकते हैं सूरी अभी दिखाईने दे रहा है अब अब गर जाने का वक्त है हम लोग किसान लोग कुछ भी मेनत नहीं करते हैं देख सकते हैं आपको दिखा दिया कुछ भी मेनत तो नहीं करते हैं कुछ भी नहीं करते हैं चलो आप घर की और आप दिख सकते हैं कि नहारा भरा खांस और खाय काफी ज्यादा हरा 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 इसमें मकाईब हो या गया था जो कि गाय बेल बख्वी ने साफ कर दिया, सब साफ कर दिया तो यह आज का मेरा सुवारी इससे मैं घर जाए इधर हमारा चैन्दा मामा भी उग चुका है दिखा रहा हूं थोड़ा थोड़ा दिख रहा है यह दिखिए रात को सबसे अच्छा चम की ला दिखीगा क्योंकि कलपूर निमा है न यह हमारा चैन्दा मामा देखिए किसा दिख रहा है बल्व जिससा दिख रहा है तो आज का बलॉक किसा लगा मैं उम्मीद करता हूं कि अच्छा ही लगा होगा तो मिलते हैं कल के बलॉक में तब तक के लिए बाय बाय टाटा षुर बलॉक का उन का लगा लोगा आप साथ ए्ट है रहा हैँ